आज के इस वीडियो के अंदर Excel में Salary Sheet कैसे बनाया जाता है आप लोगों को सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल ध्यान से देखना है और समझना है कैसे बनाया जाता है Salary Sheet, ठीक है। तो मैंने अपना Excel ओपन कर लिया है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले जो हेडिंग होगी उसका नाम होगा सीरियल नंबर, ठीक है। ये लिख दिया मैंने सीरियल नंबर। अगली जो हेडिंग होगी उसमें होगा एम्प्लॉय का आईडी, ठीक है, इम्प आईडी, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया हमने इम्प आईडी, ठीक है। उसके बाद अगली हेडिंग होगी इसमें एम्प्लॉय नेम का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग होगी यहाँ पे फादर नेम का, फादर नेम और हस्बैंड नेम जो भी आप लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगली हेडिंग होगी उसकी वेजेस का, ठीक है, कि पर मंथ उसका वेजेस कितना है, ठीक है। उसके बाद अगली हेडिंग होगी यहाँ पे मंथ डेज, ठीक है, जिस महीने का आप Salary Sheet बना रहे हो उस महीने में कितना दिन है, ठीक है। जैसे कि जनवरी का बना रहे हो तो जनवरी इकतीस का महीना होता है, फरवरी उनतीस का महीना है और मार्च इकतीस का, तीस का, इस तरह से हम यहाँ पे लिखेंगे इसके नीचे, ठीक है। अगली हेडिंग होगी यहाँ पे वर्किंग डे, वर्किंग डे, ठीक है, मतलब कि इस उस महीने में कितने दिन उसने वर्क किया है वो यहाँ पे लिखा जाएगा। अगली हेडिंग होगी उसका सैलरी, उसकी सैलरी कितनी बनी, ठीक है। उसके बाद कुछ डिडक्शन होता है, जैसा कि यहाँ पे होता है EPF बारह परसेंट, ठीक है। ये मैं अपने अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, आपका यहाँ पे कुछ भी चेंज वगैरह हो सकता है, कुछ कॉलम बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ESI होता है यहाँ पे zero point seven five percent, ठीक है। ये होता है एम्प्लॉय का पार्ट, ठीक है। एम्प्लॉयर में यहाँ पे थर्टीन परसेंट हो जाता है और यहाँ पे थ्री पॉइंट टू फाइव हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे बनता है टोटल डिडक्शन, ठीक है। यहाँ पर आप एडवांस का कॉलम भी लगा सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे इसके बाद आ जाएगा यहाँ पे टोटल डिडक्शन। उसके बाद लास्ट हेडिंग बचती है यहाँ पे नेट सैलरी, कि उसके अकाउंट में नेट सैलरी कितना ट्रांसफर होगा वो यहाँ पे लिख के आ जाएगा, ठीक है। इसका थोड़ा सा डेकोरेशन मैं बाद में करूंगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने क्या करा, सीरियल नंबर ले लिया, एक लिखा यहाँ पे, उसके बाद इक्वल टू प्रेस करा और इस पे क्लिक करके प्लस वन कर दिया, ठीक है। उसके बाद इसको ड्रैग कर दो, आप बीच तक ड्रैग कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एम्प्लॉय आईडी, आपके कंपनी के अकॉर्डिंग जो भी एम्प्लॉय आईडी हो, मेरा P Y T M zero zero one, ठीक है। उसके बाद मैंने इसको ड्रैग कर दिया, ऑटोमेटिकली आ गया है। आप अपने तरीके से लगा सकते हो। और मैंने ऑटो सीरियल नंबर या ऑटो एम्प्लॉय आईडी जनरेट करने का ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप चाहो तो एक बार वीडियो देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉय का नाम, यहाँ पे कोई भी नाम हो सकता है, एक्स वाई जेड, ठीक है। जैसे मैं, मैं जल्दी जल्दी सारे नाम लिख देता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर रैंडम एम्प्लॉय नेम लिख दिया है, ठीक है। और इसका यहाँ पर मैं फादर नेम भी लिख देता हूँ, रैंडम कुछ भी लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है ना। ये मैंने लिख दिया है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इसका लिखेंगे वेजेस, मतलब कि इस एम्प्लॉय का मंथली वेजेस कितना है, ठीक है। जैसे कि मैंने लिख दिया यहाँ पे पंद्रह हजार रुपये, ठीक है। इसका पंद्रह हजार, इसका बारह हजार, ठीक है, इसका ग्यारह हजार, ठीक है। मैं रैंडम जल्दी जल्दी मैं एक तरीका आपको बता देता हूँ यहाँ पे शॉर्टकट में फिलहाल रैंडम लिखने का, इक्वल टू रैंड, ठीक है, रैंड बिटवीन, यहाँ लिख देता हूँ मैं क्या, दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक के बीच में आपको लेना है वेजेस। तो मैंने लिख दिया रैंड बिटवीन दस हज़ार कोमा पंद्रह हज़ार, और जैसे ही एंटर मारोगे तो रैंडम ऑटोमेटिकली यहाँ पे निकल के आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो इसको, इसको क्या करेंगे, कॉपी किया और इसको वैल्यू में पेस्ट कर दिया, रैंडम आ गया सारा। उसके बाद यहाँ पे आता है मंथ का डेज, मतलब कि अगर मैं जनवरी का बना रहा हूँ तो यहाँ पे जनवरी इकतीस महीने का होता है, तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, इकतीस लिखा यहाँ पे और कंट्रोल के साथ एंटर मारा तो देखो सबका निकल के आ गया। उसके बाद वर्किंग डे, इस एम्प्लॉय ने जनवरी मंथ में कितना दिन काम किया है, तो यहाँ पर मैं रैंडम कोई भी नंबर ले लेता हूँ, निकालने का तरीका वही रैंड बिटवीन, ठीक है, लेता हूँ यहाँ पे पंद्रह से लेके इकतीस तक, ठीक है। उसके बाद इसका ब्रैकेट क्लोज करा और एंटर मार दिया, देखो सबका निकल के आ गया। इसको ड्रैग कर दिया मैंने और कंट्रोल सी करा, इसको वैल्यू में पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब आता है यहाँ पे उसकी सैलरी, ठीक है, सैलरी कितनी बनी। अगर इसकी वेजेस है चौदह हजार सतासी रुपए और सत्ताईस दिन इसने काम किया है तो कितनी सैलरी बनेगी। इसका फॉर्मूला होता है इक्वल टू टोटल वेजेस, ठीक है, डिवाइड बाई मंथ, मतलब कि उस महीने में कितना दिन है, उसके बाद इनटू उसने कितने दिन काम किया है, उसके बाद इनटू मैंने इस पे सिलेक्ट कर लिया, देन एंटर मारा, देखो इसकी सैलरी निकल के आ गई है। इसको हम राउंड फिगर में लाना चाहते हैं तो फॉर्मूले को रीनेम करा और इक्वल टू के बाद यहाँ लिखेंगे राउंड, ठीक है, और एंड में चले जाएंगे और कोमा जीरो, ठीक है, और इसका ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर मारेंगे और इसको ड्रैग कर देंगे, देखो सबका राउंड में निकल के आ गया है। अब आता है यहाँ पे EPF बारह परसेंट, जो कि डिडक्शन का पार्ट होता है, मतलब कि एम्प्लॉय की जो सैलरी बनता है उसमें से बारह परसेंट डिडक्ट होगा EPF के लिए और zero point seven five percent E S I के लिए डिडक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका फॉर्मूला होता है इक्वल टू, अब देखो बारह परसेंट डिडक्ट किस पे होगा, इस पे नहीं होगा वेजेस पे, जो इसकी सैलरी बनी इसमें से बारह परसेंट माइनस होगा, ठीक है, तो इंटू बारह परसेंट लगा दिया और एंटर मारा, तो देखो निकल के आ गया। इसको राउंड में करने के लिए फॉर्मूले को रीनेम करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे राउंड, ठीक है, और कोमा जीरो, इसका ब्रैकेट क्लोज करेंगे देन एंटर मारेंगे और इसको ड्रैग कर देंगे तो सबका PF निकल के आ जाएगा, किसका कितना PF बन रहा है एम्प्लॉय का पार्ट, ठीक है। उसके बाद ESI, ESI होता है zero point seven five percent equal to salary into zero point seven five percent, ठीक है, एंड एंटर मारेंगे, देखो निकल के आ गया। इसको भी राउंड में करेंगे, फॉर्मूले को रीनेम करा, यहाँ पे हम लगाएंगे राउंड अप, ठीक है। राउंड अप इसलिए लगाते हैं खासकर ESI में, क्योंकि जो ESI जमा होता है ना वो राउंड अप के फॉर्मूले के बेस पे जमा होता है, ठीक है, इसलिए हम डिडक्ट भी राउंड अप के फॉर्मूले से करेंगे। उसके बाद कोमा जीरो एंड में इसका ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर मारेंगे, आ गया। इसको हम क्या करेंगे, ड्रैग कर देंगे, ठीक है, सबका निकल के आ गया। उसके बाद मान लीजिए किसी ने दो सौ रुपये एडवांस ले रखा, किसी ने सौ रुपये लिया है और किसी ने कुछ लिया ही नहीं, किसी ने पाँच सौ, ठीक है, किसी ने हज़ार, किसी ने पचास, किसी ने सौ, किसी किसी ने लिया है, किसी ने नहीं लिया, ठीक है दोस्तों। अब आता है यहाँ पे टोटल डिडक्शन, मतलब कि इसकी सैलरी में से टोटल कितना डिडक्ट होगा। डिडक्ट कौन कौन सा होगा, ये तीनों डिडक्ट होंगे। तो मैंने क्या किया, इन तीनों को जोड़ दिया, इक्वल टू सम, और इन तीनों को सेलेक्ट कर लिया, इसका ब्रैकेट क्लोज करा, देन एंटर मारा, तो देखो टोटल इसका सत्रह सौ पैंसठ रुपया डिडक्ट होगा, इसको मैंने ड्रैग कर दिया। अब आता है नेट सैलरी। नेट सैलरी कैसे निकलेगा, इक्वल टू जो इसकी सैलरी बनी वो माइनस जो इसका डिडक्शन है वो, इन दोनों को माइनस कर दो, एंटर मारो, इसका नेट सैलरी निकल के आ गया है। अब इसकी जो सैलरी बनी जो इसके खाते में जाएगा वो दस हज़ार पाँच सौ चार रुपये बना, इसकी एक्चुअल सैलरी बन गई है, ठीक है, सबका निकल के आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा डेकोरेशन कर देंगे यहाँ पे, इसको मैंने छोटा बड़ा कर दिया अपने कॉलम के अकॉर्डिंग, जैसा चाहो आप, ठीक है ना, ताकि हमारा प्रिंट आउट भी अगर हम निकालना चाहें तो आराम से निकल जाए, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर कुछ कॉलम को प्लस करेंगे, ठीक है ना। तो सेलेक्ट कर लिया वन पे हमने और कंट्रोल प्लस करा ताकि हम कंपनी का नाम वगैरह तो लिख सकते हैं ना। तो इतना मैंने सेलेक्ट करा, इसको मैंने क्या किया, होम पे गए, मर्ज पे क्लिक करा और यहाँ पे अपना कंपनी का नाम लिख दिया। तो मेरे कंपनी का नाम है E X P E R T expert S O L U T I O N, ठीक है। कंपनी का नाम यहाँ पे लिख दिया मैंने, एंटर मारा, ठीक है। अब इसको नीचे भी ड्रैग करके कंट्रोल डी करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कंपनी का एड्रेस, ठीक है। तो कंपनी का एड्रेस है गली नंबर दो, ऑफिस नंबर एक, ठीक है, फर्स्ट फ्लोर, ठीक है, बिहारी कॉलोनी, दिल्ली 96, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल डी दोबारा यहाँ से करेंगे तो सेम फॉर्मेट ऊपर से नीचे आ जाएगा। अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि ये जो Salary Sheet है वो किस लोकेशन का, मतलब किस कंपनी का है, मतलब कि जहाँ पे आप ये, जहाँ पर आपके ये एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उस कंपनी का नाम क्या है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया क्या, दिल्ली एम सी बी, ठीक है। उसके बाद इसको फिर से नीचे ड्रैग करके अब यहाँ लिखेंगे ये किस महीने का है। तो यहाँ लिखा मैंने salary sheet for the month of January 2024, ठीक है। इसको मैंने क्या करा, एक कॉलम बच गया, इसको क्लिक करा और राइट क्लिक करके इसको डिलीट कर दिया मैंने, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, सेलेक्ट करके इसको यहाँ से ऐसे करके बड़ा कर देंगे। आप चाहो तो बड़ा कर सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है ना। उसको क्या करा हमने, इसके बाद इसको कंट्रोल ए प्रेस करा और होम पे गए और इसको मैंने यहाँ पे बॉर्डर लगा दिया, ऑल बॉर्डर, ठीक है। सारे बॉर्डर लग चुके हैं यहाँ पे। और थोड़ी सी यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे, इसको थोड़ा सा डिजाइन दे देंगे यहाँ पे हम ऐसे करके, थोड़ा सा इसको बोल्ड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद अब नीचे हमें टोटल करना है, तो हमने क्या करा, यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया, उसको मर्ज कर दिया और लिख दिया यहाँ पे टोटल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इक्वल टू सब टोटल, ठीक है, नाइन नाइन सम का होता है, इसको मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया, देन एंटर मार दिया, ठीक है। उसके बाद इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया, इसको कॉपी किया मैंने और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको पेस्ट कर दिया। अब देखो सबका टोटल आ चुका है। इसको भी सेलेक्ट कर लिया हमने और होम पे गए और यहाँ पे इसका ऑल बॉर्डर पे क्लिक करके हमने बॉर्डर लगा दिया। इसको नीचे भी थोड़ा सा दूसरा तरीके से कर सकते हो आप, मतलब इसका कलर ला सकते हो कुछ भी, ठीक है। इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा कर दिया, ये आपका टोटल आ गया है। नेट सैलरी को भी आप कलर देना चाहो तो दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप इसका प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका प्रिंट आउट का प्रीव्यू देखेंगे। तो कंट्रोल एफ टू प्रेस करेंगे तो देखो इसका प्रीव्यू कुछ इस तरह से आ रहा है। इसको हम क्या करेंगे, लैंडस्केप पे क्लिक कर देंगे, पेज सेटअप पे गए, लैंडस्केप फिट टू पे क्लिक करा, देन ओके बटन पे क्लिक करा। देखो फिट टू पे ऑलरेडी सारा आ गया। थोड़ा सा इसको हम बड़ा भी कर सकते हैं नीचे से, और भी इसमें आ सकते हैं आराम से। देखो काफी सारे अभी बहुत जगह है नी-, नीचे यहाँ पर, मतलब दस पंद्रह नाम और भी आ सकते हैं इसमें, ठीक है ना। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हम लोग अपना Salary Sheet बना सकते हैं Excel के अंदर और स्मार्ट वर्क के साथ। अगर आपको नेक्स्ट मंथ में करना है तो बस यहाँ पे मंथ का नाम चेंज करो और उसकी यहाँ पे वर्किंग डे चेंज करो, सैलरी ऑटोमेटिक हो जाएगा। और यहाँ पे कुछ एडवांस जो है उसको चेंज कर लो, या लिया है तो ठीक है, नहीं तो उसको इस अमाउंट को डिलीट कर दो, ठीक है। हर महीने इसी तरह से आप अपनी Salary Sheet बना सकते हैं Excel के अंदर, ठीक है दोस्तों। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अटेंडेंस Sheet कैसे बनाया जाता है, ठीक है, डायनेमिक अटेंडेंस Sheet, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, ये Excel फाइल मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो इस Excel फाइल को, ठीक है। Okay, bye bye.